Chandrayaan-3 मिशन को लेकर ISRO ने एक ताज़ा अपडेट जारी की है। एक बार फिर से विक्रम लैंडर को चंद्रमा की सतह पर लैंड करवाया गया। दरअसल सोमवार को ISRO ने एक रिपोर्ट जारी करते हुए बताया कि विक्रम लैंडर को चांद की सतह से 40 सेंटीमीटर ऊपर उठाया गया और फिर उसे सुरक्षित लैंड कराया गया। ISRO ने आगे कहा कि ये बहुत ज़रूरी है कि विक्रम की दोबारा सॉफ्ट लैंडिंग हो पाई है। ऐसा इसलिए भी खास है क्योंकि इससे मिशन द्वारा चांद से सैंपल लेकर लौटने में मदद मिलेगी। बता दें, चांद पर एक बार फिर से अंधेरा छाने वाला है। चांद पर एक रात धरती के 14 दिनों के बराबर होता है। इसका मतलब है कि अगले 14 दिनों तक विक्रम चांद की सतह पर आराम करने वाला है। 23 अगस्त की शाम को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर चंद्रयान की लैंडिंग हुई थी। उस समय चांद की सतह पर दिन था और वहां पर सूरज की रोशनी थी। ISRO से मिली जानकारी के मुताबिक साइंटिस्ट ने Chandrayaan-3 के लैंडिंग के लिए ऐसे वक्त को चुना था जब चांद की सतह पर दिन की शुरुआत हुई थी। ऐसा करने के पीछे ISRO का मकसद था कि अगले 14 दिनों तक विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर चांद की सतह पर काम कर सके और ऐसा ही हुआ। इन्होंने 14 दिनों तक चांद की सतह पर काम किया।